Hi guys, welcome और welcome back to my channel Triple P Corner. So guys, अभी फेस्टिव सीजन चालू हो चुका है और हमें तो रेडी होना बनता ही है इस फेस्टिव के लिए। तो बहुत सारे फेस्टिव आ रहे हैं, तो हमें तो ग्लो चाहिए ही चाहिए, हमारे Body को ग्लो चाहिए है, हमारे फेस को ग्लो चाहिए। तो ये पूरा फेस्टिव ग्लो वीडियो होने वाला है। तो ये जो सभी मैं आपको दिखाने वाली हूँ, तो एक ही टाइम पर मैंने नहीं किया है, मैंने दो तीन दिन इसमें लगाया और फिर मैंने किया है। एक ही टाइम पे करने जाओगे तो बहुत ज़्यादा वक्त लग सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं अपने फेस को आइस लगा रही हूँ फेस के ऊपर, तो आइस से मसाज कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, कटोरी में आइस रखा था और इतना बड़ा आइस हो गया था। उसके बाद मैंने इसका इसे एक जो हैंड टॉवेल होता है इसमें रखा और फिर अपने मुंह के ऊपर ऐसे फेस के ऊपर इसे अच्छे से मसाज किया। तो उससे क्या होता है, आपका जो भी फेस के ऊपर पफीनेस हो या फिर अगर कोई भी डार्क स्पॉट हो या फिर आपका अगर डार्क सर्कल हो भी हो ना, तो वो भी रिड्यूस होने में हेल्प होते हैं। तो आप इसे हर रोज़ भी ट्राई कर सकते हैं। बस जो भी आप लगा रहे हो ना उसे आप हैंड टॉवेल में लेके ही लगाओ। उसके बाद यहाँ पे मैं स्टीम ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने वाटर में टी ट्री ऑयल मिक्स किया है और इसे मैं स्टीम ले रही हूँ। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मैं स्टीम ले रही हूँ। तो इसीलिए मैं स्टीम लेती हूँ क्योंकि ना हमारे ओपन जो पोर जो होते हैं ना वो ओपन होते हैं और उनमें जो डर्ट होती है वो निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। तो यहाँ पे मैंने उसके बाद स्टीम ली है, आइसिंग किया, उसके बाद मैंने स्टीम ली, मतलब थोड़ी देर मैं रुकी हुई इसमें और उसके बाद मैंने स्टीम ली। तो स्टीम लेने के बाद मैंने स्टार्ट किया मेरा जो भी ब्लैक हेड्स वाइट्स है ना उन्हें निकालना। तो मुझे तो ब्लैक हेड्स है भी नहीं, बस मुझे वाइट है थोड़े बहुत है, तो मैं ना उन्हें हर वक्त निकालती रहती हूँ। ये वाइट हेड जो होता है ना वो निकालने वाला ये मिलता है प्लगर, तो आपको ये मिल जाएगा आराम से किसी भी साइड के ऊपर, तो आप इसे ले सकते हो। तो इसी तरह से मैं इसे निकाल रही हूँ। तो स्टीम लेने के बाद ना बहुत अच्छा होता है इसे निकालना और झट से इसे निकल जाते हैं। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना। तो फेस्टिव में अच्छा दिखना तो बनता ही है, तो इसीलिए यहाँ पे सब कुछ चल रहा है, Glow Up चल रहा है। तो ये निकालने के बाद मैंने अपने फेस को किया स्क्रब। तो स्क्रब करने के लिए यहाँ पे मैंने सबसे पहले लिया कॉफ़ी, उसमें मैंने ऐड की थोड़ी सी जो शुगर होती है वो मैंने इसमें ऐड की। उसके बाद मिल्क ऐड किया और मैंने इसे अच्छे से मिला लिया और फिर अपने फेस के ऊपर एज ए स्क्रब करके मैंने इसे लगा लिया। आप मार्केट वाला भी फेस स्क्रब अगर आपके पास हो तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोई केमिकल वाला फेस स्क्रब इस्तेमाल करने से अच्छा हम घर पे जो भी है वो इस्तेमाल करें। तो शुगर जो होती है ना वो आपको डायरेक्ट आपके फेस पे यूज़ नहीं करनी होती है, वो बहुत ज़्यादा हार्श होती है। तो इसीलिए मैंने इसे कॉफ़ी में ऐड करके इसे लगाया। तो शुगर आपके फेस को स्क्रब करने का काम करती है, तो इसीलिए इसमें ऐड किया है मैंने। और कॉफ़ी जो होती है ना वो भी आपके फेस को ग्लो देने में, स्क्रब करने में भी हेल्प करती है, और मिल्क का तो आपको पता ही है। उसके बाद मैंने बनाया यहाँ पे फेस पैक। तो ये वायरल फेस पैक था।
इसमें आपको मलाई लेनी है, हनी ऐड करना है और जो लेमन होता है उसका जूस ऐड करना है। ये बेसिकली राहुल प्रीत सिंह है ना, उसका ये फेस पैक है, वो ये लगाती है। तो मैंने इसे ट्राई किया था इससे पहले भी, तो मुझे ये पर्सनली बहुत अच्छा लगा, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा लगा, तो इसीलिए मैंने आपके साथ में वो वाला शॉर्ट भी शेयर किया है। तो इसीलिए मैंने फिर से इसे ट्राई किया और इसका रिज़ल्ट तो ना ओ my God बहुत अच्छा है इसका रिज़ल्ट। और सच में कहूँ तो ये सच में वर्क करता है, बहुत अच्छा है रेमेडी, आप भी इसे ट्राई कर सकते हो। क्योंकि नींबू जो होता है वो हमारे लाइटनिंग के लिए, विटामिन सी इसमें भर भर के होती है, तो लाइटनिंग के लिए, डार्क स्पॉट को थोड़ा बहुत लाइट करने के लिए ये हेल्प करती है। और हाँ गाइज, एक ही झटके में तो कुछ होगा नहीं, लेकिन आपके फेस के ऊपर ग्लो तो आएगा ना, तो इसीलिए हम लगा रहे हैं यहाँ पे फेस पैक। तो फेस पैक लगाने के बाद मैंने अपने स्किन को अच्छे से ड्राई किया और ड्राई करने के बाद मैंने इसे अच्छे अच्छे ही छोड़ दिया। और सेकंड डे में इसको मैंने अपना जो भी लिप स्क्रब है ना वो इसमें ट्राई किया, क्योंकि हमारी स्किन हार्श नहीं लगी, इसीलिए मैं टू और थ्री दिन तक ये कर रही थी। तो उससे क्या हुआ, मेरा जो भी Skincare है ना वो अच्छे से हो गया, मतलब बहुत ज़्यादा स्पीडली नहीं हुआ, स्पीडली नहीं हुआ तो क्या हुआ, अच्छे से ग्लो भी आ गया। तो मैंने यहाँ पे विशाल नेचुरल का ये लिप स्क्रब है उसे इस्तेमाल किया है, आप कोई भी डी आई वाई कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे, मेरे पास था रेमेडी वाला, तो मैंने इससे लिया और इस्तेमाल किया। उसके बाद मैंने यहाँ पे घर पे लिप मास्क बनाए। इसके लिए मैंने यहाँ पे लेमन का जूस लिया है, इसमें मैंने हल्दी ऐड की है और जो पील ऑफ मास्क होता है वो ऐड किया है। तो ये भी वायरल था और मुझे पसंद आया था, तो मैंने इसे भी ऐड कर लिया अपने में और इसे मैंने लगा लिया। आपका ये पील ऑफ मास्क भी हो सकता है या फिर आप लिप मास्क भी कह सकते हो। तो इससे ना मेरे लिप्स बहुत ज़्यादा अच्छे थे, लग रहे थे मुझे, मुझे डार्क नहीं थी ना वो कम होती नज़र आ रही, तो इसीलिए मैंने इसे ऐड किया। मैं मुझे ये बहुत पर्सनली पसंद आया था, तो इसलिए मैंने इसे ट्राई किया और आप इसे ट्राई करके ज़रूर देखना, एक बहुत अच्छा और सच में बहुत अच्छा वर्क करता है। तो मैंने लिप बाम लगा लिया और मेरे लिप को ऐसे डन कर लिया। तो लिप तो मेरे डन हो चुके थे, तो उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है मेरा शीट मास्क। तो शीट मास्क के लिए मैंने अब पहले दिन तो जो वाले फेस वॉक्स वगैरह ट्राई किया था, फेस मास्क वगैरह, तो दूसरे दिन मैंने ये शीट मास्क ऐड किया, तो और ज़्यादा ग्लो आने में मुझे हेल्प हुई। कोई भी ब्रांड का आप शीट मास्क ले सकते हो या फिर डी आई वाई कर पे घर पे भी बना सकते हो। टिश्यू वगैरह लो, उसे इस तरह से कट करो, इसमें कुछ कॉफ़ी ऐड कर सकते हो, मिल्क ऐड कर सकते हो, कुछ भी आपको जो बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे Instagram पे, यूट्यूब पे ऊपर, तो ऐड कर सकते हो। उसके बाद मैं अपने Body की केयर कर रही हूँ, तो इसके लिए ये बेलाविटा का मेरे पास Body फेस स्क्रब था, उसे लिया, उसमें एलोवेरा जेल मिक्स किया।
आप किसी भी ब्रांड का एलोवेरा जेल इसमें मिक्स कर सकते हैं जो बहुत अच्छा है। तो ये tea tree oil based aloe vera gel है, तो इसके लिए मुझे बेस्ट लगता है। तो इसमें मैंने इसे ऐड किया, अच्छे से स्क्रब बनाया और मेरे आपको पाव के ऊपर मैं दिखा रही हूँ, लेकिन पूरे Body के ऊपर मैंने दिखाया था, लगाया था इसे। और मैंने इसे अच्छे से अपने जो पाव है ना उससे अच्छे से Body को मेरे स्क्रब किया और बहुत अच्छा ग्लो आ गया था मेरे Body को और मुझे ना इतना प्यारा लग रहा है। अभी तो फेस्टिव आने ही वाला है। तो उसके बाद मेरे Body को शेव करने के लिए यहाँ पे मैंने प्लश का ये Body जो रेज़र होता है वो लिया और ये जो शेविंग जेल होता है वो लिया। शेविंग जेल लगाने के बाद आपको बस ऐसे रेज़र घुमाना होता है तो आपके पूरे जो बाल होते हैं ना वो इजीली निकल जाते हैं और मॉइस्चराइज़र हमारी स्किन लगती है और ऊपर से मॉइस्चराइज़र लग नहीं लगाया ना तो भी चल जाता है। तो इसीलिए पूरी तरह से मैंने रेज़र लगा दिया और अच्छे से मेरे बाल जो है रिमूव कर ली। उसके बाद यहाँ पे बना रही हूँ मैं अपना Body पैक। तो इसके लिए हमने हल्दी ऐड की, बेसन ऐड किया, जो राइस फ्लावर था उसे ऐड किया, नींबू का जूस ऐड किया और हमारा बन गया Body पैक। इसे मैंने लगाया, दस मिनट तक मैं इसे रुकी या फिर आप ड्राई होने तक आप इसे रख सकते हो। तो मैंने वैसा ही किया और मैंने फिर से धो डाला। तो और फिर धोने के बाद ना जो ग्लो आया था वो बहुत अच्छा दिख रहा था। तो ऐसे लगाने के बाद मैंने धो लिया और ये Body लोशन है मैंने ये लगा लिया। ये जॉय का है। मैं Body लोशन लगाना कभी भी नहीं बोलती, कोई सा भी विंटर कौन सा भी सीज़न हो, विंटर हो या फिर समर हो, मैं Body लोशन लगाना नहीं बोलती हूँ। स्टिकनेस होती है लेकिन हमारे Body के लिए वो अच्छा होता है। तो आप देख सकते हैं कितना ग्लो आ गया था और मुझे ये पर्सनली पसंद आया था। उसके बाद मैं मैंने किया रात में Pedicure. मैंने रात में इसलिए किया कि मुझे ना मेरे पास टाइम था तो इसलिए मैं सोचा रात को कर लेती हूँ। तो रात में मैंने Pedicure किया और उसका जो वीडियो है ना वो मेरे चैनल के ऊपर ऑलरेडी आ चुका है। मैं आई बटन में आपको लिंक दे दूँगी, तो आप उसे जाके चेक कर सकते हो। तो मैंने आपको उस वीडियो में पूरी डिटेल में बताया है कि आपको किस तरह से Pedicure करने के बाद अच्छा सा लुक मिल सकता है। तो मैंने ना टू महीने से Pedicure नहीं किया था, तो आपके लिए नहीं किया था क्योंकि आपको ना एक रिजल्ट दिखाना, ज़ीरो रुपीज़ में आप घर पे ही Pedicure कैसे कर सकते हो यही दिखाना था। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया था, तो आप उसे जाकर चेक कर सकते हो। बहुत अच्छा वीडियो है, इंफॉर्मेटिव है और आप घर पे इंस्टेंट लुक पा सकते हो। तो गाइस फेस की और Body की केयर तो हो गई, अब हमारी करती है हेयर की केयर। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने लिया है एलोवेरा जेल, उसमें मैंने ऐड किया है लेमन एसेंशियल ऑयल और मैंने इसमें ऐड किया है पैराशूट का जो ऑयल मिलता है, या फिर आप कौन सा भी ऑयल ऐड कर सकते हो, जो आपका मन चाहे वो आप ऑयल इसमें ऐड करो। और इसमें मैंने डाली है विटामिन ई की कैप्सूल, तो मैंने इसे ऐड कर लिया और अच्छे से मिला लिया, मिक्स कर लिया और अपने हेयर के ऊपर लगा के मैंने अच्छे से मेरे जो बाल है ना उन्हें वॉश कर लिया और सुखा लिया। मेरे बाल इतने बहुत अच्छे लग रहे थे ना कि मैं क्या बताऊँ आपको। मुझे कोई भी ब्लो ड्राइंग कुछ भी पसंद नहीं है, ऐसे ही लगाना बहुत पसंद है। जैसे मैं हूँ नेचुरल हूँ, अच्छा लगता है, आप ऐसे ही कर सकते हो।
आप प्लीज़ जज मत करना कि आप इतनी बुरी दिखते हो, ऐसी हो वैसे, आपको बाल अच्छे नहीं हैं। अच्छे हैं गाइस, मेरे बहुत बहुत अच्छे हैं, मुझे लगता है ऐसा। आपको जो लगता है आप कह सकते हो, मुझे हेड कमेंट का कोई, मुझ पे कोई इफेक्ट नहीं होता है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे मेरे बाल जो है ना उन्हें अच्छे से वॉश किया और अच्छे से मैंने इसे टॉवल से रैप कर लिया और मैंने अच्छे से सुखा लिया इसे। तो आपको बाल सुखाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि बाल सुखाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो भी कॉटन का जो भी क्लोथ हो ना उससे ही सुखाना, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि ना उससे अच्छे से बाल सूख भी जाते हैं और मॉइस्चर भी नहीं रहता। तो मैं रेडी हो चुकी हूँ अपने फेस्टिव के लिए। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरह से रेडी हो चुकी हूँ। और ये वाला कुर्ता डाला था मैंने फेस्टिव के लिए, मतलब डालने वाली हूँ अभी मैं ये वाला। तो ये वाला कुर्ता मैंने कस्टमाइज़ किया है खुद से ही। तो अगर आपको इसका कुछ भी डिटेल चाहिए होगा तो फिर मुझे गाइस बताना, मैं आपको इसका पूरा डिटेल दे दूँगी या फिर पूरा वीडियो अलग से बनाऊंगी आपके लिए। तो गाइस इस तरह से मैं रेडी हो चुकी हूँ और अच्छा सा लुक बनाया है। अगर आपने ये Makeup लुक नहीं देखा होगा तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक डाल दूंगी। उसके साथ साथ ओनमला का भी लुक आने वाला है तो वो भी आप चेक जरूर करना गाइस। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना, और सब्सक्राइब किया हुआ है तो thank you thank you thank you so much. तो गाइस लाइक करना, शेयर करना और आप बहुत सारे प्यारे प्यारे से कमेंट करना। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.